स्टूडेंट्स, हमने सुंदरलाल पाठ के प्रश्न उत्तर पिछले वीडियो में हमने कर लिए थे। साथ ही साथ हमने बातचीत के लिए जो प्रश्न थे वो भी हमने विचार विमर्श किया उन पर भी। और अब यहाँ अनुमान और कल्पना संबंधी प्रश्न बच गए थे और बाकी भाषा की बात जिसे हम आज समाप्त करेंगे। तो अनुमान और कल्पना संबंधी प्रश्न में पहला प्रश्न है, यदि आपको कोई व्यक्ति पेड़ काटता नज़र आए तो आप उसे किस तरह समझाएँगे? देखिए, जैसे सुंदरलाल समझाता था, है ना, फिर उसने लोगों को भी कि लोग पेड़, कंपनी के मज़दूर पेड़ ना काट सकें, तो सुंदरलाल ने उनको पेड़ों के साथ चिपक जाने के लिए कहा, है ना। तो यदि आपको कोई पेड़ काटता नज़र आए व्यक्ति, कोई व्यक्ति पेड़ काटता नज़र आए तो आप उसे कैसे समझाएंगे? क्या आप उसको मारने लग जाएंगे? कैसे समझाएंगे? तो आप उसको कारण पूछेंगे, फिर उसको उसके महत्व के बारे में बताना चाहिए, है ना, कि पेड़ों से हमें क्या-क्या मिलता है और पेड़ अगर कट जाएंगे तो क्या होगा, रेगिस्तान बनते देर नहीं लगेगी, है ना। तो ये भी आपका स्वतंत्र उत्तर है। कल्पना कीजिए कि अगर सारे पेड़ कट गए तो धरती का क्या होगा? पेड़ कट गए तो धरती क्या हो जाएगी? वीरान हो जाएगी, सूनी हो जाएगी, अकाल पड़ जाएगा, सूखा पड़ेगा, ठीक है, और पानी की समस्या हो जाएगी, वर्षा ना होने से सूखे की स्थिति उत्पन्न होगी। तो पेड़ तो हमारे लिए वरदान है, मनुष्य जाति के लिए वरदान है। क्यों? क्योंकि मनुष्य प्रकृति में ही जन्म उसने लिया है, कौन सी हरी भरी प्रकृति के साथ जुड़ा है, जहाँ बहते झरने हैं, जहाँ बहते नदियाँ हैं, जहाँ पेड़ पौधे हैं, हरियाली है, फूल हैं रंग बिरंगे। तो ये पेड़ पेड़ तो हमारे लिए जीवनदाता है, ये हमें जीवन देते हैं, ये हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं, वो भी कैसे? मुफ्त में, जिसके लिए हमें पैसे नहीं देने पड़ते इनको, पेड़ों को, ठीक है। पेड़ हमें देखो ऑक्सीजन कैसे मुफ्त में देते हैं, और डॉक्टर के पास जाना हो तो वो इतना लंबा बिल बना देते हैं ऑक्सीजन लगाने के लिए, है ना। तो फिर वो दिन दूर नहीं होगा जब सारे पेड़ कट गए। वैसे तो तब पेड़ कट गए तब तो ये सृष्टि ही ख़त्म हो जाएगी, और पेड़ नहीं होंगे तो प्रदूषण तो फैलेगा ही फैलेगा, पानी की कमी भी होगी, ऑक्सीजन की कमी भी होगी, फिर तो वो वाली स्थिति आ जाएगी कि ऑक्सीजन सिलेंडर लटका के आप लोग बैग के साथ साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लटका के स्कूल आना पड़ेगा, ठीक है? तो वैसी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी और फिर ऑक्सीजन सिलेंडर खरीदने के लिए भी हर महीने पैसे निकालने पड़ेंगे, ठीक है? फिर उसके बाद टोका टाकी होगी कि बाहर खेलने मत जाना, नहीं तो ज़्यादा ऑक्सीजन लगेगी, ज़्यादा उधम मत मचाना, नहीं तो ऑक्सीजन ख़त्म हो जाएगी, है ना? फिर ये रोका टोकी भी साथ में होगी। इमेजिनेशन है, अनुमान है, कल्पना है, कल्पना तो कुछ भी कर सकते हैं ना। तो चलिए अब भाषा की बात पर आते हैं। नीचे लिखे युग्म शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो युग्म शब्द हमने पहले भी पढ़े। युग्म यानी जोड़ा, शब्दों का जोड़ा, आस पास, ठीक है? तो ये मिलते जुलते युग्म शब्द हो गए। मित्र मंडली, ये भी मिलते जुलते वाले युग्म शब्द हैं। हरे भरे, ये भी मिलते जुलते वाले युग्म शब्द हैं। और कहते कहते ये एक जैसे वाले युग्म शब्द हैं। ऐसे ही कई युग्म शब्द कैसे होते हैं? अब जैसे कहते कहते तो चलते चलते भी होता है, पढ़ते पढ़ते भी होता है, बोलते ना, पढ़ते पढ़ते मैं थक गया, कहते कहते मैं थक गया, है ना? और इसी तरह से देखो दाएँ बाएँ विलोम शब्द वाले भी युग्म शब्द होते हैं। दाएँ बाएँ, बहन भाई, ऊपर नीचे, है ना? तो इस तरह के भी युग्म शब्द होते हैं। तो कई प्रकार के युग्म शब्द होते हैं। और एक प्रकार और होता है युग्म शब्द का कि जिसका पहले वाले का मतलब होता है, दूसरे का मतलब ही नहीं होता। जैसे चाय वाय पिलाना, मिठाई विठाई ले आना, तो मिठाई तो ठीक है, मिठाई क्या है, चाय तो ठीक है, वाय क्या है, ठीक है, कपड़े शपड़े देना ज़रा, तो कपड़े तो ठीक है, शपड़े क्या है। तो मतलब कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिसका पहले वाले का मतलब होता है, दूसरे का कोई मतलब नहीं होता, लेकिन वो युग्म शब्द कहलाते हैं। दूसरा प्रश्न, नीचे दिए गए शब्द पाठ से लिए हैं, बताइए कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग। देखिए शरीर यहाँ पहला दे दिया है, लिंग यहाँ पर ये पुल्लिंग लिंग है। अच्छा, कैसे पता करेंगे कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग लिंग? तो सबसे आसान तरीका ना, आप छोटा सा वाक्य बनाकर बोल लो। आप छोटे हैं ना अभी, तो आपके लिए यही तरीका ठीक है, ठीक है ना। मेरा शरीर स्वस्थ है, ठीक है, और मैं शरीर से लाचार हूँ। लाचार बोले, लाचारी तो नहीं है, ऐसे नहीं बोलेंगे। तो ये पुल्लिंग शब्द हो गया। जैसे पढ़ाई, मुझे पढ़ाई करना है नहीं बोलेंगे, मुझे पढ़ाई करनी है, ठीक है ना, मुझे पढ़ाई करनी है, तो ये क्या बन गया? स्त्री लिंग, है ना, और पीछे ई भी है इसलिए स्त्री लिंग। कुल्हाड़ियाँ, अब कुल्हाड़ी से तो कुल्हाड़ियाँ बना ना, तो ई तो है ही है ना पीछे कुल्हाड़ी, तो कुल्हाड़ी से कुल्हाड़ियाँ, ये तो बहुवचन रूप बना, ठीक है, तो ये भी स्त्री लिंग है। पत्र, पत्र क्या है? पत्र, अब चाहे इसको पत्ता कह लो, चाहे इसको आप चिट्ठी कह लो, तो ये पत्र, तो उसने पत्र लिखे, तो ये तो हमारा पत्र कौन सा है? चिट्ठी वाला, ठीक है। तो पत्र आया है, पत्र आई है नहीं बोलते हैं, पत्र आया है, ठीक है। मैंने पत्र लिखा, मैंने पत्र लिखी नहीं बोलते, है ना। तो ये क्या हो गया? पत्र पुल्लिंग लिंग। अगर मैं कहूँगी चिट्ठी, तो देखो मैंने चिट्ठी लिखी, चिट्ठी लिखा नहीं बोलेंगे, मैंने चिट्ठी लिखी, तो चिट्ठी क्या हो गया? स्त्रीलिंग। वैसे भी ई है पीछे, चिट्ठी स्त्रीलिंग, ठीक है। जंगल तो अ है, जंगल, तो ये है पुल्लिंग। कटाई तो ई है पीछे, तो ये भी स्त्रीलिंग है। वैसे ही बोल के देखो, फसलों की कटाई कर ली है, फसलों की कटाई कर लिया है नहीं बोलते हैं, फसलों की कटाई हो गई है, फसलों की कटाई कर ली है, ठीक है। कटाई छटाई हो गई क्या, तो देखो ये हो गया स्त्रीलिंग, ठीक है। तो शरीर है पुल्लिंग, पढ़ाई है स्त्रीलिंग। ये ऊपर से देख के स्पेलिंग गलत मत लिखना, यहाँ से देख के लिख लेना, स्त्रीलिंग। पढ़ाई है स्त्रीलिंग, कुल्हाड़ियाँ स्त्रीलिंग, पत्र पुल्लिंग, जंगल पुल्लिंग, कटाई स्त्रीलिंग। चलिए जीवन मूल्य की बात करते हैं। तो देखिए पेड़ पौधे में भी जीवन है, बिल्कुल है। ये हमें अनाज, फल, छाया, ऑक्सीजन आदि देते हैं। धूप, वर्षा, जाड़ा, धूल आदि अपने ऊपर लेकर हमें सुख देते हैं। देखो ये धूप, वर्षा, जाड़ा, धूल से हमें बचाते हैं ना।
तो देखिए इसमें से पहला प्रश्न क्या बोला है? पेड़ पौधों को काटना उचित नहीं है, कारण बताइए। अब ये भी पेड़ पौधे क्या है? ये भी युग्म शब्द है। पेड़ पौधों को काटना उचित नहीं है, कारण बताइए। तो देखिए हम तब से पेड़ पौधों के बारे में तो पढ़ रहे हैं। हम कह रहे हैं कि पेड़ पौधों को काटना बिल्कुल उचित नहीं है। ऊपर ही लिखा हुआ है इसका उत्तर, ये हमें अनाज, फल, छाया, ऑक्सीजन इतनी सारी चीज़ें देते हैं, हमें धूप, वर्षा, जाड़ा आदि से बचाते हैं, ठीक है। और इनको काटना बिल्कुल भी उचित नहीं है। वैसे भी पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा, पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा यदि पेड़ पौधे ज़्यादा संख्या में काटे जाएंगे। रेगिस्तान बनते देर नहीं लगेगी और वर्षा भी नहीं होगी, कई समस्याएं उत्पन्न हो जाएंगी। अच्छा, पेड़ पौधों की विशेषता है परोपकार करना। बिल्कुल, परोपकार दूसरों के ऊपर उपकार करना, ठीक है। हमें भी उनकी तरह परोपकारी बनना चाहिए। क्यों? क्यों बनना चाहिए? देखो, हमें हर किसी से सीखना चाहिए ना, तो हमें पेड़ पौधों से भी सीख लेनी चाहिए। तो पेड़ पौधे क्या है? बहुत परोपकारी हैं। पेड़ पौधे बहुत परोपकारी हैं और हमें भी उनकी तरह परोपकारी बनना चाहिए, दूसरों पर उपकार करना चाहिए। दूसरों की भलाई करने में आनंद की जो अनुभूति होती है, ठीक है, वो अलग ही होती है। और देखिए, एक दूसरे की मदद करना, पेड़ पौधे क्या करते हैं, एक तरह से हमारे लिए कितना कुछ हमारे लिए करते हैं, हमारे लिए वरदान के समान है, किसी वरदान से कम नहीं है। केवल एक पेड़ पौधे कट जाने मात्र से हमारी कितनी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो पेड़ पौधे देखो फल देते हैं, छाया देते हैं, लेकिन बदले में कभी कुछ नहीं मांगते। कितनी अच्छी इनकी भावना है। और हम मनुष्य क्या हैं, स्वार्थी हैं। हम अगर एक भला काम करेंगे तो हम उसके बदले में कुछ मांगते हैं। तो कभी भी किसी का भला करके उसकी इच्छा मत करो मांगने की, वो अपने आप भगवान क्या करता है, आपका भला करता है। उस व्यक्ति से नहीं करेगा, ठीक है, वो व्यक्ति नहीं करेगा कभी भी आपका भला जिसका आपने भला किया होगा, लेकिन ज़रूर कोई ना कोई दूसरा तीसरा व्यक्ति आकर ज़रूर भला करता है। तो हमें परोपकार करते रहना चाहिए। अब पेड़ परोपकार करते हैं तो हम पर उपकार करते हैं और हम ही उसको काट भी देते हैं, लेकिन सुंदरलाल जैसे कई लोग ऐसे आते हैं फिर जो पेड़ों को बचाने का भी काम कर रहे होते हैं, है ना। तो इस तरह से हमें पेड़ पौधों की विशेषता जो है परोपकार करना, तो हमें भी दूसरों पर उपकार करना चाहिए। अगर सब ऐसे ही करेंगे तो सारी मानव जाति प्रसन्न रहेगी, कोई भी स्वार्थी नहीं होगा, है ना? सब निस्वार्थी हो जाएँगे। तो कितना प्रेम भाव बढ़ेगा आपस में तो देश भी तरक्की करेगा, ठीक है? कुछ करने के लिए तो देखिए, अपने घर, विद्यालय में अथवा आसपास लगे किन्हीं पाँच पेड़ों के नाम लिखिए। देखिए, आजकल घर के आसपास बहुत सारे पेड़ कईयों के लगे होंगे तो जो पेड़ लगे हैं उनके नाम आप यहाँ पर लिख देंगे, है ना? किसी के आम लगा होगा, किसी के नीम का पेड़, कोई शहतूत का पेड़ कोई अशोका ट्री भी होगा तो अशोका का पेड़, है ना? कुछ भी जो भी पेड़ लगे हैं आसपास तो किन्हीं भी पाँच पेड़ों के नाम आप लिख सकते हैं। आम, अमरूद, केला, है ना? जामुन फिर आपके ये नीम का पेड़, पीपल का पेड़, अक्सर वो भी दिख ही जाता है है ना? तो शहतूत का पेड़, जामुन का पेड़ तो जो पेड़ हैं उसके नाम आप लिख देंगे। अच्छा पेड़ पौधों की कटाई रोकने के लिए विज्ञापन बनाइए। विज्ञापन क्या होता है? एडवर्टाइजमेंट होती है, ठीक है? तो इसको आपने ज़रूर बनाना है, अपनी नोटबुक में बनाइए, ठीक है? एक सुंदर आप क्या करेंगे, विज्ञापन बनाने का तरीका होता है, चित्र ज़रूर होना चाहिए, चित्र बनाएँ और पेड़ पौधों की कटाई रोकने के लिए कि उसको रोकने के लिए क्या क्या कदम उठाने चाहिए वो आप ज़्यादा नहीं लिखना होता है। पच्चीस से तीस शब्द, बीस से तीस तो कुछ ज़्यादा नहीं होता है। आप दूर दूर बबल्स बना के, डिज़ाइनिंग करके उसको लिखिए, है ना। ये अपनी क्रिएटिविटी है, अपनी सृजनात्मकता है। वाक्य छोटे हों, सरल हों, यदि तुकबंदी हो तो भी अच्छा लगता है, तब तो और भी अच्छा लगता है है ना। तो विज्ञापन बनाने के कुछ नियम होते हैं। तो एक बॉक्स आप बनाएं, उसमें चित्र बनाएं, फिर उसके बाद ऊपर हेडिंग ज़रूर दें, ठीक है, ऊपर विषय ज़रूर लिखें। फिर उसके बाद आप कोई भी डिज़ाइन से बना के तो भी आप लिख सकते हैं, है ना। और नहीं तो फिर ऐसे भी आप चित्र बनाकर भी लिख सकते हैं कि पेड़ों को मत काटो, है ना, पेड़ हमारे जीवनदाता, तो इसके बिना ना मनुष्य टिक पाता। कुछ ऐसे तुकबंदी वाले शब्द भी आप लिखकर विज्ञापन तैयार कर सकते हैं। तो सुंदर सा विज्ञापन बनाएं पेड़ पौधों की कटाई रोकने के लिए, ठीक है।
चलिए तो आज हमारा ये सुंदर लाल वाला पाठ जो है वो समाप्त हो गया और आशा है आप पेड़ पौधों के महत्व को समझे होंगे और और नहीं तो कम से कम अपने जन्मदिन पर एक एक पौधा ज़रूर लगाएँ, उसकी देख रेख करें, इतना तो कर ही सकते हैं। अगर इतना भी कोई करेगा तो सबके जन्मदिन अलग अलग दिनों में अलग अलग महीनों में आते हैं तो भी कितने पेड़ लग जाएँगे, है ना? तो कभी भी पर्यावरण का संतुलन बिगड़ेगा ही नहीं। पर इसके लिए सचेत होने की आवश्यकता है। हम इतना खर्च करते हैं और चीज़ों के लिए तो पेड़ पौधे लगाइए, कहीं लगवाइए, है ना? तो अपने जन्मदिन पर ही एक पेड़ लगा दीजिए, उसकी देख रेख एक एक व्यक्ति एक एक पेड़ भी देख ले तो कहाँ से कहाँ बात पहुँचती है है ना? तो चलिए अगले वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक आप ये काम कीजिए। And bye and thank you.